Hello everyone, this is your maths period. Today we will start chapter number six Roman numerals. ठीक है, रोमन न्यूमरल चैप्टर है ये। हमने वन टू हंड्रेड तक रोमन न्यूमरल कर लिए हैं और आ, जो हम चैप्टर के बीच में क्वेश्चंस करेंगे वो उसी से रिलेटेड होंगे जो हमने रोमन न्यूमरल्स किए हैं वन टू हंड्रेड तक। लेकिन फिर भी मैं आपको कुछ सेवन सिंबल्स करा रही हूँ जो आपको पता होने ज़रूरी हैं। ठीक है, वन को कहते हैं आई, फाइव का मीन होता है वी, टेन होता है एक्स और फिफ्टी होता है एल। पहले यहीं तक रिवाइज करते हैं। वन, वन को आई, फाइव को वी, टेन को एक्स, फिफ्टी को एल। अब हंड्रेड होता है हमारा सी, हंड्रेड क्या होता है सी, और फाइव हंड्रेड डी। वैसे आपको मेन तो मैंने हंड्रेड तक कराए हैं, पर आपको पता होना चाहिए, सिर्फ आपसे कोई जनरल पूछ ले कि फाइव हंड्रेड क्या होता है तो आपको पता होगा डी। और thousand M, thousand M. One I, five V, ten X, fifty को कहते हैं एल, हंड्रेड का मतलब सी, फाइव हंड्रेड का मतलब डी और थाउजेंड एम। अभी मैं आपको सिंपल ही सिंपल, सिंपल वाला ही कराऊंगी। जब मैं आपको इनकी एडिंग कराऊंगी तो एडिंग वाला टॉपिक, एडिंग मतलब ऐड करना सिखाऊंगी। तो फिल इन द ब्लैंक्स में फर्स्ट वन देखिए, dash have no symbol for zero. किस में जीरो का सिंबल नहीं है? रोमन में, रोमन नंबर में जीरो का सिंबल नहीं है। किसमें नहीं है? रोमन नंबर में। In Roman numeral symbol dash dash and dash are never repeated. कौन से सिंबल कभी भी रिपीट नहीं होते? वी एल डी। जैसे देखो मुझे सेवन लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगी? वी आई आई। मुझे नाइन लिखना है एक्स आई, और मुझे नाइन लिखना है आई एक्स, और मुझे नाइनटीन लिखना है एक्स आई एक्स। ठीक है, लेकिन जो कहीं कभी भी आपने जब टेन लिखना हो या ट्वेंटी, आपको टेन लिखना हो आप वी वी लिखते हो, नहीं, ओनली एक्स। आपको ट्वेंटी लिखना हो आप एक्स एक्स ट्वेंटी कर देते हो, क्योंकि एक्स किसके इक्वल होता है? टेन के। तो वी एल डी ऐसे सिंबल हैं जो कभी ज़्यादा रिपीट नहीं होते, सिर्फ एक ही बार लिखे जाते हैं मेनली। या रिपीट का मतलब ये है जैसे हम एट लिखते हैं V I I I I three bar repeat हुआ, लेकिन ऐसे वी कहीं भी रिपीट नहीं होता, एल भी रिपीट नहीं होता और डी भी रिपीट नहीं होता। ठीक है, in Roman numeral symbol dash dash and dash can be repeated. कौन कौन से रिपीटेड होते हैं? आई होता है, एक्स होता है, जैसे मुझे एट्टी लिखना है, एल हो गया फिफ्टी और एट्टी बनाने के लिए मुझे थर्टी और चाहिए, X X X I X C repeat होता है। मुझे फोर हंड्रेड लिखना है तो क्या लिखूंगी? फोर हंड्रेड के लिए मुझे क्या लिखना पड़ेगा? जब फाइव हंड्रेड हमारा क्या होता है? डी। ठीक है, तो फोर हंड्रेड हो जाएगा सी डी। तो और एम, जैसे मुझे नाइन एम होता है थाउजेंड, मुझे नाइन हंड्रेड लिखना है तो सी एम। तो मतलब ये चीज़ें रिपीट होती हैं। ठीक है, A symbol can be repeated a maximum of dash time. एक सिंबल कितनी बार रिपीट होता है? मैक्सिमम थ्री टाइम। जैसे एट्टी लिखना है, फिफ्टी के लिए एल, सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी, इन तीनों के लिए एक्स। लेकिन अगर मुझे नाइन्टी लिखना है तो मैं क्या करूँगी, हंड्रेड में से टेन माइनस कर दूँगी, मतलब एक्स सी, ठीक है, यही करते हैं ना। एक सिंबल थ्री टाइम रिपीट होता है। राइट द हिंदू अरेबिक, मतलब ये रोमन नंबर हमें दिए हुए हैं, इसके हिंदू अरेबिक हमने लिखने, ये हमारे हिंदू अरेबिक होते हैं, ये Roman Numeral. टेन और nine nineteen, ten ten twenty plus five twenty five, ten eleven twelve, ten twenty thirty five और I thirty six, ten five fifteen sixteen seventeen eighteen, ten twenty thirty और टू थर्टी टू। ये तो था हिंदू अरेबिक में। अब हमें करना है Roman Numeral में। टेन ट्वेंटी थर्टी और one thirty one, ten twenty और वन ट्वेंटी वन, जैसे ten twenty X X X I thirty one, twenty ten twenty और one twenty one, X X I. Fifty के लिए क्या होता है एल, नाइनटीन के लिए एक्स आई एक्स, एक्स होता है टेन और नाइन होता है I X, fourteen X I V, fourteen का टेन के लिए में होता है एक्स और फोर के लिए आई वी, और ट्वेंटी नाइन के लिए X X twenty I X के लिए nine, X X twenty I X के लिए नाइन। ये थी आपकी एक्सरसाइज सिक्स ए, जो आपको केयरफुली पहले समझनी है और फिर खुद से प्रैक्टिस करनी है करने की, ठीक है। कहीं भी आपको डाउट रहता है तो पहले क्लियर कर लेना, ठीक है। Thank you, have a nice day.